दोस्तों, आपका स्वागत है मेरी एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bajaj Avenger 220 cruise के बारे में। ये इसका सिंगल डिस्क और सिंगल चैनल एबीएस वाला मॉडल है, आप देख सकते हैं। आज इस वीडियो में हम इस गाड़ी का फुल रिव्यू करने वाले हैं, इसकी प्राइस, इंजन स्पेसिफिकेशन, माइलेज और हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बात करें फ्रंट लुक की तो फ्रंट से कुछ ऐसी दिखती है गाड़ी। यहाँ पे बिग साइज़ के विंडशील्ड ग्लास देखने को मिल जाता है। यहाँ पे बोल्ट आप देख सकते हैं, चारों बोल्ट से टाइट किया गया है। और भाई कुछ ऐसी दिखती है इसकी हेडलाइट। इसमें हाइलोजन बल्ब भी देखने को मिलता है, पचपन भाई बाईस साठ वॉट का हाइलोजन बल्ब देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे डीआरएल मिल जाता है, एलईडी डीआरएल दोनों साइड। इसमें कोई भी एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने को नहीं मिलता। कुछ ऐसा दिखता है इसका इंडिकेटर। इसका इंडिकेटर बिल्कुल रॉयल इनफील्ड क्लासिक 350 जैसा है। 10 वाट हाइलोजन बल्ब के साथ में आता है इसका इंडिकेटर। यहाँ पे नंबर प्लेट प्लेस करने के लिए जगह मिल जाती है। कुछ ऐसा दिखता है इसका फ्रंट टेलीस्कोपिक सस्पेंशन। इसमें सैंतीस एम एम का सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। और भाई इसमें कोई भी एलॉय व्हील का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। इसमें सिर्फ ये स्पोक व्हील देखने को मिल जाता है, तीली वाला जैसे बुलेट में आता है, बिल्कुल वैसे ही इसमें भी देखने को मिल जाता है। रिफ्लेक्टर दोनों साइड देखने को मिल जाते हैं, आप देख सकते हैं। कुछ ऐसी दिखती है इसकी डिस्क ब्रेक। यहाँ पे एबीएस रिंग देखने को मिल जाता है। इसकी डिस्क साइज़ की बात करें तो 260 एम एम की डिस्क प्लेट मिल जाती है इसमें। यह इसका एबीएस रिंग और यहाँ पे डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। कुछ ऐसी दिखती है गाड़ी फ्रंट से। फ्रंट लुक इसका, इस गाड़ी का काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलता है। क्रोम में इसके क्रोम फिनिश के साथ इसका इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। और भाई अब बात करें मिरर की तो स्टील फिनिश के साथ मिरर भी देखने को मिल जाता है। बिल्कुल रॉयल इनफील्ड की तरह इसका मिरर देखने को मिलता है। यहाँ पे हैंडल बार देखने को मिल जाता है। और भाई क्लच इसका काफ़ी लाइट है, मतलब 220 सीसी के हिसाब से क्लच इसका काफ़ी लाइट देखने को मिलता है। यहाँ पे पासिंग स्विच देखने को मिल जाती है और पास स्विच ऑन करने पे मीटर में लाइट भी ऑन हो जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये इसका हाई लो बीम स्विच मिल जाता है। यहाँ पे इंडिकेटर स्विच है ये। और यहाँ पे हॉर्न देखने को मिल जाता है। इस गाड़ी में सिंगल हॉर्न ही देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं। ये अलग से लगाया गया है क्रेटा वाला। बात करें टैंक की तो कुछ ऐसा दिखता है इसका टैंक। टैंक पे अवेंजर लिखा हुआ मिल जाता है। और भाई हैंडल कुछ ऐसी दिखती है गाड़ी की।
हैंडल काफ़ी यूनिक दिखती है अवेंजर की। यहाँ पे इंजन किल स्विच देखने को मिल जाता है। और भाई ये काफ़ी मतलब पुराना वाला स्विच है, इसमें नया वाला स्विच नहीं दिया गया है। यहाँ पे इसका डीआरएल ऑन हो जाता है और भाई यहाँ से इसकी हेडलाइट ऑन कर सकते हैं। यह इसका सेल्फ स्टार्ट बटन, कुछ ऐसा दिखता है इसका मिरर। और भाई हैंडल इसका ऐसा देखने को मिल जाता है। मीटर की बात करें तो इसमें फुल्ली डिजिटल मीटर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे स्पीडोमीटर, यहाँ पे odometer, trip meter, trip A और ट्रिप नहीं, इसमें सिर्फ ट्रिप वन ही देखने को मिलता है। यहाँ पे टाइम भी देखने को मिल जाता है। और ये है इसका फ्यूल इंडिकेटर। यहाँ पे यहाँ पे कुछ देखने को मिलता है, अभी दिखाता हूँ आपको। कुछ ऐसा ऑन होता है इसका मीटर, आप देख सकते हैं। काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इसमें मिल जाती है और जो उसमें नहीं मिलती वो यहाँ पे देखने को मिल जाती है। यहाँ पे इंडिकेटर लाइट, न्यूट्रल लाइट और यहाँ पे हाई बीम लाइट, यहाँ पे इंजन चेक लाइट और बजाज का लोगो मिल जाता है। यहाँ पे एबीएस लाइट देखने को मिल जाती है। और ये ई ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस वाला मॉडल है, आप देख सकते हैं। यहाँ से आप पेट्रोल डाल सकते हैं गाड़ी में। टैंक इस गाड़ी का काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलता है। इसके टैंक कैपेसिटी की बात करें तो लगभग तेरह लीटर इसमें पेट्रोल आ जाता है इसके टैंक में। और ये गाड़ी पच्चीस नहीं, पैंतीस से चालीस तक का माइलेज आराम से दे देती है। कुछ ऐसा दिखता है इसका इंजन। इसका इंजन बिल्कुल सेम है पल्सर टू ट्वेंटी एफ़ की तरह। बात करें इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की तो इसमें टू ट्वेंटी सी सी का single cylinder oil cool twin spark D T S I fuel injection engine देखने को मिलता है। इसमें कोई भी कार्बोरेटर वाला सिस्टम नहीं देखने को मिलता। ये इंजन फोर स्ट्रोक और टू वॉल के साथ में आता है। बात करें इसके पावर की तो 19.03 पी एस की पावर प्रोड्यूस करता है 8500 आरपीएम पे। और भाई 17.55 एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है 7000 आरपीएम पे। इसमें फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक ही देखने को मिलता है। ये इसका फ्यूल टैंक तेरह लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है और ये गाड़ी 35 से 40 तक का माइलेज आराम से निकाल के दे देती है। वो आपके मतलब राइड पे डिपेंड करता है, जिस हिसाब से आप गाड़ी चलाएंगे उसी हिसाब से आपको माइलेज देखने को मिल, मिलेगा। फाइव गियर के साथ में आता है। और भाई यहाँ से इसका गियर डलता है, एक गियर एक गियर नीचे बाकी चारों ऊपर लगाने को मिलता है। यहाँ पे इसका स्टैंड देखने को मिल जाता है। और भाई इसमें side stand engine cut off sensor भी देखने को मिल जाता है, जो कि स्टैंड नीचे करने पर इंजन को ऑटोमेटिक बंद कर देता है। यह इसका डुअल स्टैंड, कुछ ऐसा दिखता है इसका इंजन। यहाँ पे टू ट्वेंटी क्रूज़ लिखा हुआ मिल जाता है। और भाई ये फाइबर मटेरियल के साथ में आता है। ये वाइट कलर वाला मॉडल है, आप देख सकते हैं। कुछ ऐसी दिखती है इसकी सीट। और सीट काउल भाई यहाँ पे क्रोम फिनिश पूरा देखने को मिल जाता है, काफ़ी प्रीमियम लगता है। यह इसका रियर सस्पेंशन, रियर में five step adjustable twin shock absorber देखने को मिल जाता है, दोनों तरफ देखने को मिलता है सस्पेंशन इसका क्रोम फिनिश के साथ में आता है। और भाई यहाँ पे भी टू ट्वेंटी क्रूज़ लिखा हुआ मिल जाता है, आप देख सकते हैं। कुछ ऐसी दिखती है इसकी सीट, सिंगल सीट ही आती है इसमें। सीट की कुशनिंग काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है और इस पर दो लोग आराम से बैठ सकते हैं।
और भाई यहाँ पे साड़ी गार्ड देखने को मिल जाता है। ये इसका क्रोम फिनिश के साथ इंडिकेटर। और यहाँ पे मतलब बैठने के लिए बैक रेस्ट टाइप का दिया जाता है क्रोम फिनिश के साथ। यह इसका चैन, इसमें चैन कवर मतलब ओपन वाला ही देखने को मिलता है, इसमें कवर वा, कवर वाला चैन कवर देखने को नहीं मिलता। और रियर टायर सेक्शन की बात करें तो इसमें एमआरएफ के टायर देखने को मिल जाते हैं। टायर सेक्शन की बात करूँ तो 130 बाई नब्बे आर पंद्रह सेक्शन का टायर देखने को मिल जाता है स्पोक व्हील के साथ। इसमें एलॉय व्हील का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। कुछ ऐसी दिखती है गाड़ी साइड से, साइड लुक आप चेक कर सकते हैं। साइड से भी गाड़ी क्या काफ़ी प्यारी देखने को मिलती है। अब बात करते हैं इसके रियर लुक की, तो कुछ ऐसा दिखता दिखती है गाड़ी रियर से। यहाँ पे अवेंजर लिखा हुआ मिल जाता है, आप देख सकते हैं। कुछ ऐसी दिखती है इसकी टेल लाइट। इसमें हाइलोजन बल्ब के साथ टेल लाइट देखने को मिलती है। इसमें एलईडी टेल लाइट देखने को नहीं मिलती। यह इसका इंडिकेटर आप देख सकते हैं, क्रोम फिनिश के साथ इंडिकेटर आता है ट्रांसपेरेंट ग्लास के साथ। यहाँ पे रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। और भाई यहाँ पे नंबर प्लेट प्लेस करने के लिए जगह मिल जाती है। और यहाँ पे भी आपको लाइट देखने को मिल जाती है नंबर प्लेट के लिए। टायर इसका काफ़ी वाइड है। फ्रंट टायर सेक्शन की बात करूँ तो फ्रंट में फ्रंट में भी एमआरएफ का टायर देखने को मिलता है। ट्यूबलेस टायर आता है इसमें। नब्बे नब्बे आर सत्रह सेक्शन का फ्रंट में भी टायर देखने को मिल जाता है। यह इसका बैटरी पैनल। और भाई यहाँ से इग्निशन ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे Bajaj D T S I लिखा हुआ मिल जाता है। कुछ ऐसा दिखता है इसका इंजन। इसके इंजन ऑयल कैपेसिटी की बात करें तो 1150 एम एल इसमें इंजन ऑयल इंजन ऑयल डलता है। यहाँ से इग्निशन ऑन ऑफ़ कर सकते हैं। और भाई लॉक यहाँ से होती है एवेंजर, बिल्कुल बुलेट वाला सिस्टम है इसमें, आप देख सकते हैं। ये इसका ब्रेक हो गया। यहाँ पे फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। काफ़ी ऊपर है इसका फुटरेस्ट फ्रंट का, रियर का तो सही है, मतलब सही जगह पे है। कुछ ऐसा दिखता है इसका एग्जॉस्ट टेल पाइप। यहाँ पे स्टील मतलब पूरा एग्जॉस्ट ही इसका स्टील फिनिश के साथ में ही आता है। यहाँ पे आपको कैटिलिटी कन्वर्टर देखने को मिल जाता है, सेंसर लगा हुआ है इसका। बात करें इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की तो इसमें सेल्फ स्टार्ट ही देखने को मिलता है। इसमें कोई भी किक स्टार्ट वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। इसमें digital twin spark ignition system देखने को मिल जाता है। और भाई इसका मीटर फुल्ली डिजिटल में देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको वार्निंग लाइट देखने को मिल जाती है। कुछ ऐसी दिखती है अवेंजर बैक साइड से। आपको अवेंजर कैसी लगती है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। बात करें इसके डायमेंशंस की तो इस गाड़ी की लेंथ है 2210 mm की, विड्थ है 806 mm की। गाड़ी की चौड़ाई बहुत ज़्यादा है, मतलब लेंथ भी इसकी गाड़ी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। अब बात करें हाइट की तो तेरह सौ इक्कीस एम एम की हाइट देखने को मिल जाती है। और इसमें जो फ्यूल रिजर्व होता है वो 3.8 लीटर फ्यूल रिजर्व होता है इसमें अवेंजर में।
इसकी सीट हाइट है सात सौ सैंतीस एम की। इस गाड़ी की सीट हाइट काफ़ी छोटी है मतलब कोई भी बंदा इसको आराम से ड्राइव कर सकता है। ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ उनहत्तर एम की और इस गाड़ी की व्हील बेस है चौदह सौ नब्बे एम की, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। कर्व वेट है एक सौ तिरसठ किलोग्राम का। तो कुछ ऐसी दिखती है Avenger 220 Avenger 220 cruise आपको कैसी लगती है? आपके पास है, नहीं है, कब लेने वाले हैं, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। इसकी प्राइस की बात करें तो ये गाड़ी लगभग एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये ऑन रोड पड़ती है अयोध्या में। भाई एक लाख पचहत्तर हज़ार में तो मतलब काफ़ी अच्छा पैकेज मिल जाता है। बस इसमें दो तीन चीज़ मतलब कमी लगती है, जैसे कि इसकी टेल लाइट हो गई, इसमें कोई भी एलईडी टेल लाइट देखने को नहीं मिलती, इसमें हैलोजन बल्ब में इंडिकेटर देखने को मिलता है। और भाई सबसे बड़ी कमी की बात करें तो इसमें कोई भी एलईडी हेडलाइट देखने को नहीं मिलती। मतलब इतनी महँगी गाड़ी होने के बाद भी इसमें हाइलोजन बल्ब ही देखने को मिलता है। एटलीस्ट इसमें हाइलो मतलब एलईडी हेडलाइट तो देना ही चाहिए था कंपनी वालों को। बाकी तो गाड़ी बिल्कुल शानदार है। राइड वाइज हर एक मतलब हर एक एंगल से गाड़ी काफ़ी अच्छी है एवेंजर। आपको कैसी लगती है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।